हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Safalta Ka Adda पर। और आज है 23 October 2020। आइए देखते हैं आज की Current Affairs का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ए एम बी सूचकांक में पहले स्थान पर कौन आया है? यानी कि ए एम बी सूचकांक के अंदर प्रथम स्थान किसने प्राप्त किया है? तो ए एम बी सूचकांक के अंदर पहले स्थान पर आया है हरियाणा। कौन आया है? हरियाणा राज्य ए एम बी सूचकांक में पहले स्थान पर आया है। अब जानते हैं कि ए एम बी सूचकांक क्या है। ए एम बी सूचकांक की अगर आपसे बात करें तो इससे कहेंगे एनीमिया मुक्त भारत। कौन सा अभियान? एनीमिया मुक्त भारत अभियान। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय तथा संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ की पहल पर एनीमिया मुक्त भारत यानी कि ए एम बी कार्यक्रम के तहत हरियाणा को देश के 29 राज्यों की सूची में पहले स्थान पर रखा गया है। पहले तो ये बात आप जान लें, जितने भी देश के 29 राज्य हैं उनके अंदर हरियाणा को फर्स्ट नंबर पर रखा गया है, यानी कि हरियाणा को पहले स्थान पर रखा गया है। ये बात आपके समझ में आ गई। अब ये कार्यक्रम क्या है? एनीमिया मुक्त भारत जो कार्यक्रम है, इस कार्यक्रम को किस किस के द्वारा यानी कि मिलकर इस कार्यक्रम को कर कौन रहा है? एक तो यूनिसेफ, जो संयुक्त राष्ट्र बाल कोष भी जिसे कहा जाता है, जो यूनिसेफ है, बाल संस्था जो है उसकी यूनाइटेड नेशंस की, यानी कि संयुक्त राष्ट्र की, संयुक्त राष्ट्र की बाल संस्था यानी कि यूनिसेफ, और हमारा केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार एवं कल्याण मंत्रालय। कौन कौन? केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी कि यूनिसेफ की पहल पर यह अभियान ए एम बी कार्यक्रम जो है, इसके अंदर ही हरियाणा पहले स्थान पर आया है, एनीमिया मुक्त भारत। अब हरियाणा आया है, अगर हरियाणा की बात आपसे करें तो हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़। क्या है? चंडीगढ़ हरियाणा की राजधानी है। और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं मनोहर लाल खट्टर। राज्य के अंदर बीजेपी की गठबंधन के साथ सरकार है हरियाणा के अंदर। बात अगर सत्यदेव नारायण आर्य की करें तो सत्यदेव नारायण आर्य यहाँ के राज्यपाल हैं, यानी कि गवर्नर ऑफ हरियाणा है। अच्छा, जो समझौता क्या है हमारे मंत्रालय ने, वो क्या है? यूनिसेफ के साथ। अगर आपसे यूनिसेफ की बात करें तो यूनिसेफ का पूरा नाम हो जाएगा United Nations International Children's Emergency Fund. क्योंकि यूनिसेफ से भी परीक्षाओं के अंदर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, इसलिए यूनिसेफ को जानना भी अत्यावश्यक है। तो यूनिसेफ के अगर पूरे नाम की बात करें तो United Nations International Children's Emergency Fund, ये पूरा नाम है यूनिसेफ का। अगर यूनिसेफ की स्थापना की बात करें तो 1946 में 11 दिसंबर को इसकी स्थापना हुई थी, 11 दिसंबर 1946। और यूनिसेफ का जो मुख्यालय है, जो हेडक्वार्टर है, वो है न्यूयॉर्क सिटी में। कहाँ है? न्यूयॉर्क सिटी में। अगर आपसे इसके एक प्रश्न के अन्य विकल्पों की आपसे बात करें तो इसका एक विकल्प आपके सामने एक और बता दूं, जो पंजाब है, पंजाब इसके पड़ोसी राज्य में है, बिल्कुल पड़ोसी राज्य है, सीमा से सटा हुआ है पंजाब, और पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है। हालांकि छत्तीसगढ़ इससे मिला हुआ राज्य नहीं है, हरियाणा से काफ़ी दूर है।
आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारा, भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में 450 किलोमीटर लंबी जिला सड़कों और राज्य राजमार्गों को अपग्रेड करने के लिए 177 मिलियन अमेरिकी डॉलर के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? क्वेश्चन आपसे लंबा भी पूछा जा सकता है, शॉर्ट में भी पूछा जा सकता है, छोटा भी पूछा जा सकता है, किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है। हमें क्या करना है कि अगर हमें कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करना है तो हमें हर सिचुएशन के लिए तैयार रहना है। हमें हर प्रकार की जितने भी कुछ समस्या आ रही है उससे निपटना है, उसको समाप्त करना है, यानी कि उसका सॉल्यूशन हमें करना है। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मैं सब्सक्राइब करने को आपसे बोलता नहीं हूँ, लेकिन मैं देख रहा हूँ क्योंकि सब्सक्राइबर आप बढ़ा नहीं रहे हो, जितने हो गए हैं उसके अंदर वृद्धि नहीं कर रहे हो आप। ये डेली आपके लिए इतनी स्पेशल Current Affairs लेकर आते हैं, लेकिन आप फिर भी सब्सक्राइबर नहीं बढ़ा रहे हो, ना ही शेयर कर रहे हो। तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें, जितने भी आपके पास ग्रुप्स हैं उनके अंदर शेयर कर दें, और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ पूरी तरह सब्सक्राइब कर लें। आइए क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन की अगर बात करें तो ये पहले तो जानिएगा ये जो समझौता हुआ है किस किस के बीच हुआ है। ये समझौता हुआ है भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक के बीच, यानी कि एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसके बारे में भी जानेंगे। तो ये समझौता जो हुआ है ये हुआ है 177 मिलियन अमेरिकी डॉलर का। कितने का? 177 मिलियन अमेरिकी डॉलर का समझौता हुआ है भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक के बीच। लेकिन समझौता क्यों हुआ है, क्या कारण रहा है कि 177 मिलियन अमेरिकी डॉलर का समझौता हुआ है, इस पर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो ये समझौता जो किया गया है ये किया गया है महाराष्ट्र राज्य की जिला सड़कों और राज्य राजमार्गों, जो जिला सड़कें होती हैं और जो राज्य राजमार्ग होते हैं उनको अपग्रेड करने के लिए ये समझौता किया गया है एक सौ सतहत्तर मिलियन डॉलर का। कितना? एक सौ सतहत्तर मिलियन डॉलर अमेरिकी डॉलर का समझौता किया गया है। अब महाराष्ट्र के अंदर, इसमें साथ ही साथ क्वेश्चन के अंदर आपको जानकारी के लिए यह भी बात बता दी गई है, महाराष्ट्र के अंदर दो सौ चार सौ पचास किलोमीटर लंबी सड़कों, यानी कि जिला सड़कें और अन्य राजमार्ग को मिलाकर जो योग बैठ रहा है, जो टोटल इनका किलोमीटर जो लंबाई बैठ रही है वो बैठ रही है चार सौ पचास किलोमीटर। तो इन 450 किलोमीटर सड़कों का अपग्रेड कराने के लिए 177 मिलियन अमेरिकी डॉलर के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। अब ये राज्य कौन सा है? राज्य की आपसे बात करें तो राज्य है महाराष्ट्र। कौन सा है? राज्य है महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र की अगर आपसे बात करें तो महाराष्ट्र जो है, महाराष्ट्र की जो राजधानी है वो है मुंबई। ये बात आपको विशेष रूप से याद रखनी है। कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की आपसे अगर बात करें तो महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और महाराष्ट्र के जो मुख्यमंत्री वो हैं उद्धव ठाकरे। और महाराष्ट्र के अगर आपसे और यहाँ की सरकार की बात करें तो यहाँ पर शिवसेना की गठबंधन के साथ सरकार है। किस किस की? शिवसेना प्लस गठबंधन की यहाँ पर सरकार है। और अगर राज्यपाल की हम बात करें तो राज्यपाल यहाँ के भगत सिंह कोश्यारी हैं। अब कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि ये गोवा के भी राज्यपाल हैं और महाराष्ट्र राज्य के भी राज्यपाल हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? आपको याद रखना है कि गोवा के भी राज्यपाल हैं और महाराष्ट्र के भी राज्यपाल हैं, ये एक किस्सा वही आ जाता है आनंदीबेन पटेल का, जिस प्रकार से वो एमपी और यूपी दोनों राज्यों की राज्यपाल है। तो इसके लिए मैं आपको यहाँ पर विस्तार से नहीं बता सकता Current Affairs के अंदर, अलग से हमारे चैनल पर मौजूद की क्लास है, क्लास मौजूद है, वहाँ पर जाकर आप उस क्लास को ले सकते हैं। उसके अंदर यह सब बातें आपको बताई गई हैं कि एक, एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे रह सकता है। उसके अंदर ये भी बताया गया है कि जम्मू कश्मीर के अंतिम राज्यपाल कौन थे और जम्मू कश्मीर के अंदर अब राज्यपाल क्यों नहीं बनते। तो इस क्लास को ज़रूर ले लें, चाहे आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो या फिर कॉन्स्टेबल की, लेखपाल की, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, एसएससी हो, रेलवे हो, ये क्लास आपके लिए लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, बात अगर आपसे करें, यहाँ पर फाइनल हो गई, यहाँ पर आपको बता दिया राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री हैं, राजधानी मुंबई है। अन्य विकल्पों की आपसे अगर बात करें, उत्तर प्रदेश के बारे में जल्दी से अगर आप चाहें तो नोट कर लें। राजधानी यहाँ की लखनऊ है और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। यहाँ पर भी बीजेपी की सरकार है। अगर आपसे यहाँ की सी यहाँ की गवर्नर की बात करें कि यहाँ के गवर्नर कौन है उत्तर प्रदेश की, यूपी की, तो गवर्नर है यहाँ की आनंदीबेन पटेल। और राजस्थान की अगर आपसे बात करें तो राजधानी यहाँ की जयपुर है और यहाँ पर सरकार है आईएनसी की, यानी कि कांग्रेस की। मुख्यमंत्री हैं यहाँ के अशोक गहलोत। कौन? अशोक गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं। अगर हम यहाँ पर जो समझौता हुआ है एशियाई विकास बैंक के साथ हुआ है, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ, यानी कि एडीबी के साथ, तो इसकी अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 को हुई थी और इसका मुख्यालय फिलीपींस में है। कहाँ है? फिलीपींस में। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी राज्य सरकार बेहतरीन शिक्षा शिक्षण माहौल सुनिश्चित करने के लिए अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना लागू करेगी? कौन सी योजना? स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना लागू करेगी ताकि बेहतरीन शिक्षण माहौल पैदा हो सके। कितने स्कूलों में? अस्सी हज़ार सरकारी स्कूलों में। इस क्वेश्चन को आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना किस राज्य से संबंधित है, तो आपको याद रखना है ये योजना है तमिलनाडु की। कहाँ की योजना है? तमिलनाडु के अंदर इस योजना को लागू करने जा रही है तमिलनाडु सरकार अस्सी हज़ार स्कूलों के अंदर। अगर बात तमिलनाडु की करें तो राजधानी चेन्नई है और मुख्यमंत्री यहाँ के ई के पलानीस्वामी है, यानी कि एडापड्डी के पलानीस्वामी। क्या? एडापड्डी के पलानीस्वामी मुख्यमंत्री हैं और बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के राज्यपाल हैं, यानी कि गवर्नर ऑफ तमिलनाडु हैं बनवारी लाल पुरोहित। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस प्रसिद्ध अर्थशास्त्री ने portraits of power half a century of being at ringside नामक अपनी आत्मकथा का विमोचन किया है? तो किसका विमोचन किया है? आत्मकथा का। ये इनके आत्मकथा का नाम है, तो इसका विमोचन किया है नंद किशोर सिंह ने। किसने किया है? नंद किशोर सिंह ने। ये प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं, इन्होंने अपनी आत्मकथा का विमोचन किया है। अगर अन्य विकल्पों की बात करें तो पी चिदम्बरम पूर्व वित्त मंत्री रह चुके हैं, जिस समय यूपीए की यानी कि कांग्रेस की सरकार थी 2014 से पहले, उसके अंदर वित्त मंत्री रह चुके हैं पी चिदम्बरम, अच्छी जानकारी रखते हैं और इसके अंदर एक तरह से ये भी इसके विशेषज्ञ हैं अर्थशास्त्र के। और उर्जित पटेल की अगर आपसे बात करें तो ये आरबीआई के यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर रह चुके हैं। आरबीआई की अगर आपसे बात करें तो इसकी स्थापना एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत और किस देश के बीच कोयले को लेकर पांचवें संयुक्त कार्य दल की बैठक 5 नवंबर 2020 को होगी? कब होगी? 5 नवंबर 2020 को बैठक होगी भारत और इंडोनेशिया की। क्यों होगी? कोयले को लेकर। अगर इंडोनेशिया की आपसे बात करें तो इंडोनेशिया की राजधानी जाकार्ता है और इंडोनेशिया की राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। कौन है?
जोको विडोडो यहाँ के राष्ट्रपति हैं और जाकर्ता इंडोनेशिया की राजधानी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत सरकार की घोषणा के अनुसार किस देश की नौसेना नवंबर 2020 में होने वाले मालाबार अभ्यास में शामिल होगी? तो मालाबार अभ्यास होने वाला है, उसके अंदर शामिल होगी नौसेना के साथ में ऑस्ट्रेलियाई नौसेना। कौन? ऑस्ट्रेलिया की नौसेना शामिल होगी, जो भारत सरकार के जो हमारा यानी कि मालाबार जो अभ्यास होगा उसके अंदर हमारे साथ, भारतीयों के साथ, भारतीय नौसेना के साथ ऑस्ट्रेलिया शामिल होगा। ऑस्ट्रेलिया की अगर आपसे बात करें तो राजधानी कैनबरा है यहाँ की, और स्कॉट मॉरिसन यहाँ के प्रधानमंत्री हैं यानी कि पीएम हैं। और करेंसी की अगर आपसे बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर। क्या है? ऑस्ट्रेलियाई डॉलर ऑस्ट्रेलिया की करेंसी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, इकतीस वर्षीय टेनिस खिलाड़ी जूलिया जॉर्जेस ने संन्यास लेने की घोषणा की है। तो जूलिया जॉर्जेस ने संन्यास लेने की घोषणा की है, ये किस देश से हैं? तो आपको याद रखना है जूलिया जॉर्जेस, इन्होंने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है, ये जर्मनी से हैं। कहाँ से? जर्मनी से। जर्मनी की अगर आपसे बात करें तो जर्मनी की राजधानी बर्लिन है और जर्मनी के राष्ट्रपति फ्रैंक वॉल्टर स्टैनमीर है। कौन? फ्रैंक वॉल्टर स्टैनमीर प्रेसिडेंट हैं जर्मनी के वर्तमान में, और बर्लिन यहाँ की कैपिटल है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कृषि कानूनों, कृषि कानून को खारिज करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? कृषि कानून जो हाल ही में केंद्र सरकार लेकर आई है, जिसको लेकर किसानों ने काफ़ी हंगामा किया था, किसान इससे आज भी असहमत हैं। इस किसान जिससे किसान आज भी असहमत हैं, इसको लेकर जो हरसिमरत कौर जो केंद्रीय मंत्री थी, अकाली दल से थी, बीजेपी के अंदर, उन्होंने भी अपना इस्तीफा दे दिया था किसानों के हित की बात को कहते हुए। तो कृषि कानून को खारिज कर दिया है विधानसभा में, यानी कैबिनेट के अंदर उसको खारिज कर दिया है, उसको नहीं मान रहा है ये राज्य। इसको जो सरकार, जो केंद्र सरकार जो ये कानून लेकर आई, इसको खारिज करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है पंजाब। कौन बन गया है? पंजाब। पंजाब की अगर आपसे बात करें तो राजधानी यहाँ की चंडीगढ़ है। मैंने आपको बताया था कि चंडीगढ़ और हरियाणा दोनों राज्यों की राजधानी चंडीगढ़ है और चंडीगढ़ अपने आप में एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। बात अगर यहाँ के मुख्यमंत्री करें तो मुख्यमंत्री यहाँ के कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं। कहाँ के मुख्यमंत्री हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह? पंजाब के। पंजाब के अंदर आईएनसी यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कांग्रेस पार्टी की सरकार है। कैप्टन अमरिंदर सिंह सीएम है पंजाब के और राज्यपाल है यहाँ के वीपी सिंह बदनौर। कौन है? Governor of Punjab VP Singh Badnore. अगला क्वेश्चन है हमारा, सीबीएसई की ओर से आयोजित होने वाली केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा सी टेट की वैधता सात साल से बढ़ाकर कितने साल कर दी गई है? आप सभी सीबीएसई का नाम सुनते होंगे, लेकिन इसके बारे में आपने अधिक से स्टूडेंट ने इसके बारे में जानने की कोशिश नहीं की होगी कि सीबीएसई को बार बार पढ़ते हैं, सुनते हैं, लेकिन है क्या है, इसके बारे में भी आज आपको बताएंगे। तो सी टेट जो होता है, टेट सी टेट, टेट अलग होता है, सी टेट अलग होता है। तो सी टेट इसके अंदर सेंट्रल आ जाता है। केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की वैधता को सात साल से बढ़ाकर कर दिया गया है आजीवन के लिए। कब तक? आजीवन के लिए आप ये एग्जाम दे सकते हैं, इसके अंदर आप बैठ सकते हैं। क्या कर दिया गया है? आजीवन, कोई साल नहीं, आजीवन, जिंदगी भर। तो सीबीएसई की अगर आपसे बात करें तो सीबीएसई का पूरा नाम है central board of secondary education. क्या है? Central board of secondary education, ये सीबीएसई का पूरा नाम है।
और अगर बात करें इसकी स्थापना की सीबीएसई की, तो तीन नवंबर उन्नीस सौ बासठ को इसकी स्थापना हुई सीबीएसई की। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत और किस देश के बीच अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन सेवाओं को प्रोत्साहन देने के लिए एयर बबल समझौता किया गया है? तो एयर बबल समझौता किया गया है अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन सेवाओं को प्रोत्साहन देने के लिए, यानी कि बढ़ावा देने के लिए ये समझौता भारत और किस देश के बीच में हुआ है? तो ये समझौता हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच। किसके बीच? भारत और बांग्लादेश के बीच ये समझौता हुआ है अंतर्राष्ट्रीय जो नागरिक उड्डयन उड़ान सेवाएं हैं, उड़ानें हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए। इस क्वेश्चन को आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है, क्वेश्चन घुमा घुमा कर पूछा जाता है कि एयर एयर बबल समझौता किस देश से संबंधित है, या फिर क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा आपसे कि एयर बबल समझौता किन दो देशों से संबंधित है। नीचे आपको विकल्प मिल सकते हैं, भारत बांग्लादेश, भारत चाइना, भारत अमेरिका, या फिर चीन पाकिस्तान, कुछ भी विकल्प मिल सकते हैं। तो अगर आपने क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा होगा, आपको सही से पता होगा, तो आप इसका उत्तर भी सही देंगे। तो एयर बबल समझौता क्या है? बांग्लादेश के साथ। किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। अब बांग्लादेश की अगर आपसे बात करें तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। बांग्लादेश की करेंसी जो है वो टका है और यहाँ की जो प्रधानमंत्री है वो है शेख हसीना, यानी कि PM of PM PM of यानी कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश है शेख हसीना। अगर हम अन्य विकल्पों की बात करें तो पाकिस्तान के बारे में आप नोट कर सकते हैं, चीन के बारे में। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान हैं, जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर भी रह चुके हैं। और पाकिस्तान की अगर मैं राष्ट्रपति की आपसे बात करूं, यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, तो वो आरिफ अलवी हैं। अच्छा, बात चाइना की अगर आपसे करें तो चाइना की राजधानी बीजिंग है और चाइना की करेंसी है रेन मिनबी। क्या? रेन मिनबी यहाँ की करेंसी है चाइना की। चाइना के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं शी जिनपिंग। कौन है? शी जिनपिंग यहाँ के राष्ट्रपति हैं। कहाँ के? चाइना के। आज की जो हमारी Current Affairs है वहीं पे समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल Safalta Ka Adda सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, यानी कि जब आप सब्सक्राइब कर रहे हो तो सब्सक्राइब पूरी तरीके से करें, पूरी तरीके से, यानी कि बेल आइकन प्रेस जरूर करें। पूरी तरीके से सब्सक्राइब करने से आपको क्या फ़ायदा होता है, जो जो भी हमारी नई वीडियो आती है, जो भी हमारा नई क्लास आती है, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक के पहुंचता है। और अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो कोविड नाइन्टीन क्वेश्चन की जो हमारी क्लास चल रही है उनको लेना ना भूलें। और बहुत जल्द अब हमारी कंप्यूटर की, अभी तक के तो हमारा जो चैनल पर मौजूद है वन लाइनर क्वेश्चन की क्लास है, कंप्यूटर की स्पेशल क्लास, कंप्यूटर को पूरी तरीके से पढ़ाया जाएगा, कंप्यूटर क्लास भी बहुत जल्द आने वाली है। तो चैनल से जुड़े रहें, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अभी तक लाइक नहीं किया लाइक कर दें, प्लीज़ कमेंट करके भी ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा और आप किस प्रकार की और क्लासेस चाहते हैं। और इसके अंदर ये आप कमेंट ज़रूर कर दें, साथ ही साथ वीडियो को शेयर करना ना भूलें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।